ABPS NEWS.
नमस्कार, एबीपीएस के खास कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर में आपका स्वागत करते हैं। आज हम गांव के विकास ग्राम पंचायत से लेकर बातचीत करेंगे बाराबंकी के भाजपा विधायक उपेंद्र सिंह रावत जी से। नमस्कार विधायक जी।
नमस्कार।
सर, हमने देखा है स्वतंत्रता को सत्तर साल हो गए हैं और उसके बाद भी गांव की जो स्थिति बनी हुई है उसके लेके आप क्या कहना चाहेंगे?
गांव की स्थिति जो अभी तक बनी हुई है, जिसको आप ये मान रहे हैं कि गांव का विकास कायदे से नहीं हुआ है, तो इसके लिए जिम्मेदार हमारी सरकारें हैं जो अभी तक देश और प्रदेश में राज करती नहीं, क्योंकि उन्होंने गांव के विकास के लिए कोई ऐसा ठोस कदम नहीं उठाया कि जिससे गांव का विकास हो। अब इस पर एक सोच बनी है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है, हमारी सरकार है, हमारी सरकार सीधे सीधे गांव के विकास के लिए, और हम कहें तो नरेंद्र मोदी जी जो हमारे प्रधानमंत्री हैं उनके नेतृत्व में प्रदेश की भी सरकार योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में गांव के विकास के लिए योजनाएं बना रही है और उन पर काम भी किया जा रहा है।
सर, हमने देखा है कि गांव के जो स्कूल हैं उसमें कम अध्यापकों की संख्या है, दो या एक रहते हैं और अस्पतालों की स्थिति भी कुछ अच्छी नहीं है। इस पे आपकी सरकार क्या काम कर रही है?
अभी नौ महीने पूरे हुए हैं, दसवां दस महीने पूरे होने वाले हैं सरकार बने हुए। अध्यापकों की भी संख्या कम है विद्यालयों में और डॉक्टर्स की भी संख्या हॉस्पिटल्स में कम है। पिछली सरकार, समाजवादी पार्टी की सरकार, जो हमारे शिक्षा मित्रों का चयन हुआ था विद्यालयों में, तो नियम के विपरीत जा कर के उनको अध्यापक बना दिया, इस लालच से कि अगर ये इतने शिक्षा मित्र अध्यापक हो जाएंगे तो हमको चुनाव जिताने का काम करेंगे। मामला कोर्ट में गया, कोर्ट ने उसको जो वो जो प्रक्रिया थी, चयन की प्रक्रिया, उसको अवैध घोषित करके उनको फिर बैकफुट कर दिया। अब एक समय जब हमारी सरकार बनी उसी समय यह डिसीजन आया। उस समय चैलेंज था सरकार के सामने कि अध्यापकों की कमी और दूसरे जो शिक्षा मित्र अध्यापक हुए हैं उन्होंने भी जो है, चूँकि उनको बैक किया गया तो भी असहयोग कर रहे थे। उस समय बहुत बड़ा चैलेंज था कि विद्यालय कैसे खुलें। उस चैलेंज को स्वीकार करते हुए, शिक्षा मित्रों से बात करते हुए विद्यालयों का संचालन किया गया और ये जो सब तमाम सारी दिक्कतें हैं इनकी वजह से आगे भर्ती में भी समस्याएं आ रही। लेकिन आगे आप लोगों ने सुना होगा हमारे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने कहा है, सिर्फ एक विभाग के लिए नहीं बल्कि सारे विभागों के लिए वो भर्तियों पर भी काम कर रहे हैं, उसके लिए वैकेंसी निकालेंगे और भर्तियां करेंगे। हमारी सरकार जो रिक्त स्थान है उनकी पूर्ति करेगी ताकि व्यवस्था ठीक हो सके।
जी सर। सर, हमने कई जगह लिखा देखा है कि जो ये आवास योजना चल रही है उसमें प्रधान का कोई भी लेना देना नहीं है, ये बात कहाँ तक सही है?
प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास प्रधान का लेना देना तो नहीं है उससे, इसलिए कि पैसा जो भी है वो सीधे लाभार्थी के खाते में भेजा जाता है और तीन बार में पैसा दिया जाता है। पहला पैसा, पहली किस्त जब जाती है उसका काम जब पूरा हो जाता है और बाकायदा उसका फ़ोटो खींच करके कंप्यूटर पर फीड किया जाता है कि इतना पैसा गया और इस पैसे में यहाँ तक का काम होना चाहिए था। उसका फ़ोटो खींच करके जब कंप्यूटर पर फीड किया जाता है, डाला जाता है, तब अगली किस्त रिलीज होती है और वो पैसा सीधे लाभार्थी के खाते में जाता है। अब अगर इसके बीच में भी कहीं कोई धांधली हो रही है या पैसे का घपला हो रहा है तो उसके लिए जिम्मेदार हमारे लाभार्थी भी हैं। उनको किसी के बकावे में नहीं आना चाहिए। प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि 2022 तक कोई भी व्यक्ति देश में ऐसा नहीं बचेगा जिसके सर पर छत न हो। मतलब 2022 तक सबको आवास दे दिए जाने हैं। जो आवास के पात्र हैं वो चाहते हैं कि सबसे पहले हमको मिल जाए, सबसे पहले हमको मिल जाए। नाम उनका वरीयता क्रम में है, सूची में जिसका वरीयता क्रम में जिस तरीके से नाम है पहले उन्हीं को मिलेगा, बाद वालों को बाद में मिलेगा। पहले नाम होने के बावजूद भी अज्ञानतावश वो लोग कहते हैं हमको पहले मिल जाए, जबकि उनको पहले ही मिलना है। अब इस लालच में कोई कह दे ठीक हम आपको पहले दिला देंगे, हमको पैसा दे दीजिए। तो ये सोचना चाहिए। मैं ये संदेश आपके माध्यम से अपने ग्रामीण लोगों को भी देना चाहता हूँ कि जो 2011 की सर्वे की सूची थी, समाजवादी पार्टी ने करवाई थी, उसमें बहुत अपात्रों के नाम थे, जिनके पास ट्रैक्टर ट्राली है उनके नाम आवास की सूची में थे। झोपड़ी में रहने वाले और तिरपाल के नीचे रहने वाले बहुत सारे लोग छूट गए थे। इस बात को हमारे प्रधानमंत्री जी ने महसूस किया, दिल्ली में बैठे हुए व्यक्ति ने महसूस किया जो देश के प्रधानमंत्री हैं, और उन्होंने कहा कि इसका सर्वे दोबारा होना चाहिए, जिन अपात्रों के नाम उस सूची में है उनको निकाला जाए और पात्रों के नाम जिनके छूट गए हैं उस उनका नाम उस सूची में जोड़ा जाए। तो जब उनका नाम सूची में जोड़ा गया, सर्वे कराया गया, नाम सूची में है तो आवास मिलेगा। हाँ, ये है जब 2022 तक है तो किसी को 19 में मिलेगा, किसी को 20 में, किसी को 21 में, किसी को 22 में। अब उसी में आगे आगे लेने की होड़ जो लगी हुई है, इसमें थोड़ा बहुत करप्शन अगर कहीं हो रहा हो तो मैं मैंने कहा मैं संदेश देना चाहता हूँ कि कोई जल्दबाजी न करे। सूची में जिसका जिस नंबर पर नाम है उसी हिसाब से उनको आवास आवंटित होंगे।
सर, यहाँ पे भी एक और बात आती है कि जैसे स्वच्छता अभियान के तहत जो शौचालय दिए जा रहे हैं, शौचालय निर्माण के लिए धनराशि पहुंचाई जा रही है, उसमें हमने देखा है कि केस होता है प्रधान के ऊपर किया जाता है। जब वो धनराशि लाभार्थी के खाते में जा रही है तो फिर प्रधान पे केस क्यों हो रहा है?
ये बात सही है कि धनराशि लाभार्थी के खाते में जाती है और दो बार में जाती है। जो शौचालय निर्माण की प्रक्रिया है दो बार में, और पहले धनराशि नहीं दी जाती है, ये भी मैं आपको बताना चाहता हूँ। जो लाभार्थी है पहले वो आधा निर्माण शौचालय का करे, और फिर दिखाए, फिर उसको आधा पैसा मिलेगा, फिर पूरा करे, बाद में फिर उसको पैसा मिलेगा। ये इसलिए हुआ है कि पहले पैसा दे दिया जाता था तो पता चले कि पैसा लेकर के और व्यक्ति उसको दूसरे कामों में प्रयोग कर लेता था, शौचालय नहीं बनाता था। तब ये हुआ कि आप आधा शौचालय बना करके तैयार कीजिए, फिर आपको आधा पैसा दे दिया गया छः हज़ार रुपये। फिर दोबारा पूरा तैयार कीजिए, छः हज़ार जो बाकी है बारह हज़ार का होता है। लेकिन इसमें मुकदमा उन प्रधानों के खिलाफ होता है, क्योंकि अभी भी जो गांव के गरीब आदमी हैं, कम पढ़े लिखे लोग हैं, वो पूरी बात समझते नहीं हैं। और जो बरगलाने वाले लोग हैं, जो भ्रष्टाचार करने वाले लोग हैं, वो इतने शातिर दिमागी होते हैं कि उनसे वो ऐसी बात रखते हैं कि वो समझते हैं कि नहीं पैसा देना पड़ेगा। तो ऐसे कई केस हैं जहां पर ये हो जाता है कि प्रधान उनको गुमराह करके पैसा लेता, पैसा तो खाते में गया। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो विड्राल पर दस्तखत कर देते हैं, अपनी पूरी पासबुक दे देते हैं प्रधानों को या किसी दलाल को, प्रधान के अलावा कोई दलाल भी हो सकता है इस तरह काम। वो पैसा निकाल लाते हैं, पैसा निकालने गए छः हज़ार रुपये निकाल करके लाए, और इसमें बैंक मैनेजर्स तक की मिली भगत होती है। पैसा निकाल लाए, पैसा निकाला छः हज़ार, लाभार्थी को दिया चार हज़ार, कहा दो हज़ार रुपये इसमें सुविधा शुल्क पड़ेगा। ऐसी शिकायतें आती हैं, दो एक शिकायतें मेरे सामने आई, मैंने उनकी जांच कराई, पता चला कि नहीं, उनको गुमराह करके, बेवकूफ़ बना करके उनसे पैसा लिया गया। तो ऐसी स्थिति में अगर किसी ने गुमराह किया है, बेवकूफ़ बनाया है सीधे साधे व्यक्ति को, उससे पैसा ठगा है। ठगी आप जानते हैं, ठगी कोई ठगी एक ऐसी चीज़ है कि छीनी नहीं जाती। हम आपसे ज़बरदस्ती नहीं करेंगे, आपको हम ऐसी बात बताएंगे कि आप खुद अपना पैसा निकाल करके हमको दे देंगे, तो ठगी है। ठगी अगर किसी ने की है तो उसके खिलाफ मुकदमा कायम होना चाहिए, चाहे प्रधान हो और चाहे और कोई हो।
सर, इसमें तो कहीं ना कहीं जागरूकता की कमी है। जागरूकता के लिए प्रशासन को भी तो कोई काम करना चाहिए, उसके लिए क्या काम कर रही है?
जागरूकता के लिए हमारी सरकार जो काम कर रही है, मैं आपके माध्यम से बताना चाहता हूँ अपने दर्शकों को भी और अपने जो लाभार्थी हैं उनको भी। जो सूची बनाई गई है आवास की हो, आवास की, प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास की सूची सर्वे करके जिन लोगों के नाम आए हैं, सरकार ने एक व्यवस्था की है कि उस गांव के विद्यालय में उन सारे लोगों के नाम लिख दिए जाएं दीवार पर। हम लोग लिखवा रहे हैं, सरकार हमारी लिखवा रही है। तो आप देखिए जाकर के विद्यालय में आपका नाम अगर उसमें है तो फिर किसी को पैसा देने की ज़रूरत क्या है। ये जागरूकता के नाते ही ये काम किए जा रहे हैं। लोग जा कर के अपने विद्यालय में देखें, दीवार में अगर उनका नाम है, हम ये भी मान सकते हैं कि हो सकता है कहीं किसी विद्यालय में न हो, तो भी मैं उनसे कहना चाहता हूँ उन लोगों से कि अगर उनके यहाँ ऐसा नहीं है तो हमारे क्षेत्र के हों तो हमसे बात करें, या अपने क्षेत्र के विधायक से बात करें, हमसे बात करें, हमारे क्षेत्र के हों फ़ोन करें, फ़ोन से ही बात करें, हम वहाँ उस गांव में लिखवाने का काम करवाएंगे।
सर, ग्रामीण नागरिक के लिए पशुधन ही उसका धन होता है, तो गांवों में पशु के, पशु चिकित्सालय क्यों अभी तक नहीं पहुंच रहे हैं?
पशु चिकित्सालय तो खुले हैं, संख्या उनकी नहीं बढ़ी है, पशु चिकित्सालय खुले हैं। अब यह है कि यहाँ पर्याप्त मात्रा में जो चाहिए उतने नहीं है, आ, लेकिन पशु चिकित्सालय हैं और आ, उनके जो कर्मचारी हैं, डॉक्टर हैं या कंपाउंडर हैं, वो गांव-गांव तक जाते हैं। जैसे अभी बरसात होगी तो बरसात के समय में हमको लगता है कि सारे गांव में ये लोग जा कर के जानवरों का टीकाकरण करते हैं। पर्याप्त मात्रा में अगर नहीं है तो हमको तो मौका भी मिले हुए बहुत कम समय हुआ है। पहले की सरकारें इसकी जिम्मेदार हैं। आगे जितनी आवश्यकता इसकी बढ़ेगी उसकी व्यवस्था हम लोगों को करनी चाहिए, करेंगे भी।
सर, हमारे एबीपीएस चैनल पे आप अपने गांव के लोगों के लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
आ, हम संदेश तो अपने गांव के लोगों के लिए यही देना चाहेंगे कि सरकार की जो भी योजनाएं हैं उनकी जानकारी कायदे से लोग रखें। जब हर आदमी को सरकार की पूरी जान योजनाओं की जानकारी होगी, जैसे हम आपको बताएं कि आ, अब जो कोटा सिस्टम है जिसमें राशन दिया जाता है गांव के लोगों को, तो उस पर हमारी सरकार ने दो जनपदों में प्रयोग किया है कि राशन न दे करके इसमें धांधली होती है। पता चलता है कि कोटेदार और प्रधान मिल करके एक एक व्यक्ति के नाम दो दो जगह पर राशन कार्ड बनवाया है, एक अंत्योदय योजना में और दूसरा पात्र गृहस्थी में। ऐसे एक एक गांव में अस्सी अस्सी कार्ड बने हैं जिनका अंत्योदय अंत्योदय योजना में भी नाम है, पात्र गृहस्थी में भी है। कोटेदार क्या करता है, एक योजना का राशन लाभार्थी को दे दिया, एक योजना का अस्सी लोगों का राशन कई कुंटलों में हुआ, वो बेच करके खा जाता है। ये सब पुरानी सरकार में था, उसका अभी सत्यापन करवाया गया, हमारी सरकार ने करवाया, तो सत्यापन में ये सब सामने आया। इनको जो मतलब जिनके डबल कार्ड बने होते हैं उनका कार्ड निरस्त किया गया। तो हम ये संदेश देना चाहते हैं कि आप ये भी देख लीजिए, चूँकि राशन कार्ड एक ऐसी चीज़ है कि वो इंटरनेट पर है। हम अपने साथियों को ये संदेश देना चाहते हैं, इंटरनेट पर देखें, ऐसा तो नहीं है कि उनका नाम डबल राशन कार्ड बना हो, एक का फ़ायदा उन्हें मिल रहा हो, एक का फ़ायदा बिचौलिए खा रहे हों। ये संदेश देना चाहेंगे। इंदिरा आवास के मामले में ये प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास के मामले मामले में ये संदेश देना चाहेंगे कि उसकी भी सूची बन गई है। प्रधान से अगर उनकी न बनती हो तो अपने ग्राम पंचायत सेक्रेटरी से बात करें कि मेरा नाम सूची में अभी तक आया कि नहीं आया। अगर वो पात्र हैं, ना आया हो तो ये पहली बार ऐसा हुआ है कि पात्र व्यक्ति अगर उसका नाम सूची में नहीं है तो सीधे जाकर के ब्लॉक मुख्यालय पर खंड विकास अधिकारी को एक एप्लीकेशन दे सकता है कि मैं पात्र हूँ, मेरा नाम इस सूची में जोड़ा जाना चाहिए।
खंड विकास अधिकारी जांच कराएगा, अगर वो व्यक्ति पात्र है तो उसका नाम सूची में जोड़ा जाएगा। ये पहली बार हुआ है, खुद सीधे लाभार्थी जाकर के मिल सकता है। और अगर उसका नाम सूची में जुड़ा है तो बिचौलियों के, के चक्कर में पड़ने की आवश्यकता नहीं है। सीनियर वो वरीयता क्रम में, मतलब जिस जिस क्रम में उसका नाम है उस क्रम में उसको आवास मिलेगा।
धन्यवाद सर हमारे एबीपीएस चैनल को अपना बहुमूल्य समय देने के लिए। तो ये थे बाराबंकी से विधायक उपेंद्र रावत जी। इन्होंने हमारी प्रश्नों का बेबाकी से जवाब दिया और इनका एक सराहनीय प्रयास जो ग्रामीण जनता को जागरूक करने के लिए चलाया जा रहा है उसकी हम सराहना करते हैं और ये विचारों से हम आपको रूबरू कराते रहेंगे अपने एबीपीएस चैनल के। तब तक हमें इजाज़त दीजिए, नमस्कार।